अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं mohd farhan और आप सभी का एक बार फिर से मोस्ट वेलकम हमारी नई फ्रेश वीडियो में। दोस्तों, जब भी हम quran audio editing सिखाते हैं, Professional Audio Editing, आपको पता है कि हम आमतौर से Adobe audition यूज़ करते हैं और आप लोग, बहुत सारे लोग मुझे ये कमेंट करते थे कि क्या हम लोग ऐसा इफ़ेक्ट मोबाइल फ़ोन से लगा सकते हैं। तो उस टाइम तो मेरे पास सिंपल जवाब रहता था, नहीं भाई, ऐसा मोबाइल फ़ोन से पॉसिबल ही नहीं है। लेकिन आज मैं कॉन्फिडेंटली कह सकता हूँ कि उस टाइप की audio editing करना, वो भी अपने मोबाइल फ़ोन से पॉसिबल है भाई, कर सकते हो। सारी चीज़ें आपको सिखाने वाले हैं इस video में और इस video को आप लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि आज की इस video में हम आपको एक सीक्रेट भी बताएंगे और सीक्रेट हमेशा लास्ट में बताया जाता है, तो video पूरी देखिए। तो जल्दी से चलते हैं अपना मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पर। आप मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पर चलिए, हम अपना मोबाइल फ़ोन जो है अपने लैपटॉप में ही यूज़ कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप देखते रहिए। तो जो एप्लीकेशन हम लोग यूज़ करने वाले हैं उसका नाम है वेव एडिटर, ठीक है। तो इस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल करें और ओपन करें। इंस्टॉल कैसे करना है हम लास्ट में बताएंगे, सीक्रेट है भाई। तो यहाँ पर दोस्तों हमने एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है और मैं एकदम आहिस्ता आहिस्ता इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी बज रहे हैं रात के बारह, सारे लोग सो रहे हैं, तो धीमे धीमे बोलकर जो है काम चला लेते हैं। तो यहाँ पर आप एप्लीकेशन में देखेंगे रिकॉर्ड का ऑप्शन दिख रहा है आपको और यहाँ पर ब्राउज़ का ऑप्शन दिख रहा है। अगर आपने audio रिकॉर्ड करके रखी है तो आप ब्राउज़ में जाकर अपने फाइल में से जो audio आपने रिकॉर्ड की है वो उसको लोकेट करके आप इंपोर्ट कर सकते हैं। अगर से आपने नहीं कर रखी है तो आप यहाँ पर रिकॉर्ड कर सकते हैं। हमने रिकॉर्ड नहीं की है, हमारे पास कोई भी audio रिकॉर्डिंग पहले से मौजूद नहीं है, तो हम लोग यहाँ पर रिकॉर्डिंग करेंगे, ठीक है। हमारा ये रिकॉर्डर ओपन हो गया, हम लोग यहाँ पर रिकॉर्डिंग करते हैं, फिर रिकॉर्डिंग के बाद आपसे मिलते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोगों ने अपनी audio को रिकॉर्ड कर लिया है और अपनी audio को याद रखने के लिए आप यहाँ पर इसका नाम डाल दें, सूरह फातिहा हमने यहाँ पर रिकॉर्ड की है और इसको करेंगे कीप। तो हमारी रिकॉर्डिंग हो गई है। अब आप अपने मोबाइल फ़ोन में बैक वाली बटन जो है वो यहाँ पर प्रेस कर लें, राइट। आप देखेंगे कि आपकी जो audio है वो यहाँ पर आ चुकी है। सिंपल आपको क्या करना है, उस audio पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने बिल्कुल प्यारा सा audio एडिटर ओपन होकर आ जाएगा। और इस audio एडिटर की खास बात ये है ना दोस्तों, Adobe audition में जितने फीचर्स थे ना, काफ़ी सारे फीचर्स सेम टू सेम इसमें भी हैं। जैसे कि हम आपको बताएं, जैसे हमारा पैरामीट्रिक, पैरामीट्रिक इक्वलाइज़र, ये हमारा ऑडिशन में होता था, तो आप यहाँ पर उस टाइप का इफेक्ट भी लगा सकते हो। काफ़ी सारी चीज़ें हैं, बट हमें क्या करना है, यहाँ पर reverb लगाना है। अपनी audio में प्यारा सा स्मूथ reverb लगाना है ताकि ऐसा लगे कि हम बहुत ही बड़े हॉल में बैठे हुए हैं और रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, तिलावत कर रहे हैं, राइट। तो reverb में जाएंगे। अब यहाँ पर reverb में हम रीसेट कर देते हैं सेटिंग। एक बार सेटिंग समझ लेते हैं। सबसे पहले रूम साइज़, हमें सारी चीज़ें बता देता हूँ आपको ओरली, फिर आपको हम प्रैक्टिकली करके दिखाएंगे।
रूम साइज़ देखिए, आपने अगर से अलग अलग इन्वायरमेंट में बैठकर रिकॉर्डिंग की है या फिर तिलावत की तो आपको समझ में आता होगा। मस्जिद अगर से खाली है, पूरी ब्लैंक है, कोई नहीं है वहाँ पर और बड़ा हॉल है, तो रूम साइज़ अगर आप फुल करेंगे तो जितना बड़ा रूम रहेगा उतनी ही आपकी आवाज़ गूंजेगी। ये हो गया हमारा रूम साइज़। और विड्थ, हमारे रूम की चौड़ाई कितनी है, लंबाई और चौड़ाई जितनी ज़्यादा होगी उतनी आपको पता है कि हम हमारी आवाज़ जो है वो गूंजेगी। तो हम लोग यहाँ पर रूम साइज़ बहुत ज़्यादा नहीं रखेंगे और विड्थ अगर से आप चाहें तो विड्थ बढ़ा सकते हैं, ठीक है, जितना बड़ा रूम उतनी हमारी आवाज़ गूंजेगी। अब डैम्प क्या है? अब डैम्प आपको हम अपनी ज़ुबान में समझाएं कि एक ऐसा रूम है जिसकी छत जो है बहुत नीचे है, समझ रहे हो। जैसे कभी बाथरूम में आप लोगों ने टॉवल मांगी मम्मी से, मम्मी टॉवल दे दो, तो वहाँ पर जो बाथरूम में आवाज़ गूंजती है ना, छोटा सा मतलब डेंस एरिया होता है, तो आप यहाँ पर डैम्पिंग जब बढ़ाएंगे ना तो आपकी आवाज़ वैसी ही लगेगी, मतलब कि आप बहुत ही छोटे से एरिया में खड़े होकर बोल रहे हो, राइट। अब इसके बाद जो आप देख सकते हैं कि लो और हाई लिखा है। अब ये लो और हाई आपको बताने लगेंगे तो आप ये पीछे का डिले, डैम्प और रूम ये सारी चीज़ें भूल जाएंगे। इसलिए जो है आपको जितने काम से मतलब है उतना यहाँ पर सीखिए और अपनी audio बस आपको परफेक्ट बनाना है वो हम आपको सिखा देंगे, इसकी मैं गारंटी लेता हूँ। मैं आपको बस थोड़ा सा बता देता हूँ, अगर से आप लो वाली फ्रीक्वेंसी को बिल्कुल कम करेंगे तो आपकी आवाज़ बिल्कुल भी नहीं गूंजेगी, और अगर से आप हाई वाली फ्रीक्वेंसी बिल्कुल हाई कर देंगे तो आपकी आवाज़ बिल्कुल भी नहीं गूंजेगी। तो ये डिफ़ॉल्ट पे जितना भी था आप डिफ़ॉल्ट रहने दीजिए। विड्थ मैंने शुरू में बता दिया। अब यहाँ पर ये जो वॉल्यूम देख रहे हो, यहाँ पर ये कंट्रोल देख रहे हो, ये ऊपर आपने जितना इफेक्ट लगा रखा है ना उसकी पावर है। ये एक तरीके से मास्टर का काम करता है। अब जैसे एम्पलीफायर वगैरह में होता है, आप कहोगे यार एम्पलीफायर वगैरह कहाँ से आ गया, आ, सारी चीज़ें रिलेट करती हैं भाई, audio की बात है ना, तो सारी चीज़ें रिलेट करती हैं। तो इन सारी जो ऊपर आप लोगों ने सेटिंग कर रखी है उसकी पावर यहाँ पर एक हाथ में दे दी गई है। अगर आप इसको बिल्कुल कम कर देंगे तो आपका जितना भी ऊपर इफेक्ट लगाए वो वर्क नहीं करने वाला है। तो डिफ़ॉल्ट में आप जितना भी था यहाँ पर था आप रहने दीजिए, मैं तो यहाँ पर बिल्कुल बीच में रखता हूँ। अब यहाँ पर नीचे आपको पता है कि Adobe audition में एक वहाँ पर ड्राई और वेट का ऑप्शन होता था। ड्राई मतलब आपकी ओरिजिनल आवाज़ और वेट मतलब आपकी डुप्लीकेट आवाज़। अगर आप इसको बिल्कुल फुल कर देंगे तो सिर्फ और सिर्फ आपको गूंजने की आवाज़ सुनाई देगी, और अगर से आप इसको बिल्कुल कम कर देंगे तो आपको सिर्फ खुद की आवाज़ सुनाई देगी, गूंजने की आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो चलिए हम हेडफोन लगा लेते हैं और आप भी हेडफोन लगा लें ताकि audio का इफ़ेक्ट जो है काफ़ी अच्छी तरीके से आपको समझ में पड़े। तो हमने देखिए, मैंने अभी कहा कि हमने बिल्कुल नीचे वाली एकदम कम कर देते हैं। कम करने से क्या होगा, हमारी ओरिजिनल आवाज़ ज़्यादा सुनाई देगी और हमारा इफेक्ट बिल्कुल भी नहीं सुनाई देगा। प्ले करते हैं।
अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। इहदिनस्सिरातल मुस्तक़ीम। सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन।
तो यहाँ पर दोस्तों हमने audio प्ले की और इन सारी बटन्स के साथ प्ले भी किया। तो जैसा मैंने अभी आपको थियोरेटिकली बताया था कि ऐसा करने से ऐसा होगा, वैसा करने से वैसा होगा, आपने प्रैक्टिकली सुन लिया होगा कि कौन सी बटन का यूज़ क्या है। और आप देखिए थोड़ा सा टाइम लगेगा सीखने में, आपको कैसा रिजल्ट चाहिए वो आप पर डिपेंड करता है। मुझे जैसा चाहिए था मैंने यहाँ पर एडिटिंग एडिटिंग कर ली। आप थोड़ा सा टाइम दीजिए, इसको सीखिए, हर वॉल्यूम को ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके चेक करिए कौन सा आपको सूटेबल लगता है, कौन सा आपको परफेक्ट लगता है, उस audio को अपने उस इफेक्ट को अपने audio में लगाएं। तो कहना यही है कि Adobe audition से ऐसा लगता था, अब आप मोबाइल फ़ोन से भी लगा सकते हैं। अब आप हमें बताइए कि ये कंसिडर करने लायक है इफ़ेक्ट या फिर नहीं। नई चीज़ है दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है, हम कह सकते हैं इसको, क्योंकि आमतौर से यूट्यूब पर ये चीज़ मिलने वाली नहीं है। और जैसे ही दोस्तों आपका इफ़ेक्ट फाइनल हो जाए, अगर से आपको लगे कि ये इफ़ेक्ट हमें लगाना चाहिए, ये फाइनल है, तो आप यहाँ पर टिक पर क्लिक करें, आपका जितना भी इफ़ेक्ट है वो यहाँ पर लग जाएगा। इसके बाद आपको audio जो है नॉर्मलाइज वगैरह करनी है, आप यहाँ से नॉर्मलाइज करके फाइल में जाएँ और सिंपली इसको एक्सपोर्ट कर लें। ठीक है, ये एक मिक्स है और ट्रैक है, आपको ये ट्रैक एक्सपोर्ट करना है। यहाँ पर आप फाइल लोकेशन आप अपने मोबाइल फ़ोन में कहाँ सेव करना चाहते हैं वो कर लें। और यहाँ पर आपको अपने audio का फॉर्मेट सेलेक्ट करना है। सबसे बेस्ट होता है हमारा M P three, M P three select करें और कितने बिट में चाहिए सारी चीज़ें करने के बाद आप इसको एक्सपोर्ट कर लें। और दूसरी बात जो मैं आपको सीक्रेट बताने वाला था, सीक्रेट यही है कि ये एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर फ्री नहीं है। अगर आप फ्री वर्जन डाउनलोड करेंगे तो आपको यहाँ पर ये जो टिक लगाने का ऑप्शन है, मतलब कि इफेक्ट को अप्लाई करने का जो बटन दिया गया है वो आपको वहाँ पर नहीं मिलेगा, यहाँ पर लॉक बना रहेगा। तो इस लॉक को हटाने के लिए इस एप्लीकेशन का फ्री वर्जन हमने दे दिया है अपने टेलीग्राम ग्रुप में, जो कि नाम है उसका ग्रुप का dot help सपोर्ट। आप चाहें तो उसको ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पर जाइए और सर्च करिए dot help सपोर्ट, आपको मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगी उसकी। दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबी होती जा रही है, बस करते हैं अब। जो चीज़ हमको बतानी थी वो हम बता चुके। आज की इस वाली वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में बिल्कुल नए फ्रेश कंटेंट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।